इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे इंग्लिश के कुछ शॉर्ट सेंटेंस जिसे हम अपने बच्चों के साथ जरूर बोलें ऐसा करने से हम बहुत ही आसाने से अपने बच्चों को धीरे धीरे इंग्लिश बोलना सिखा सकते हैं इसलिए वीडियो को आप जरूर पुरा देखें और वीडियो हेलफुल लगें तो प्लीज लाइक जरूर करें और भी सबी की साथ शेयर करें जिससे की हर किसी को इससे हेल्प मिल सकें तो चलिए बिना किसी देरी के हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं उठ जाओ गेट अप मौनिंग में हम इस संटेंस को बहुत इस्तेमाल करते हैं उठ जाओ गेट अप नहालो टेक बात जल्दी करो जब स्कूल जाने को देर होता है तो हम बच्चे से कहते हैं ना जल्दी करो तो उस वक्त हमें कहना है हरी आप हरी आप पकड़ो इसे होल्ड इट पकड़ो इसे होल्ड इट जाकर खेलो बच्चों की स्टड़ी जब फिनिश हो जाती है या फिर वो हमें परेशान करते हैं तो हम उनसे कहते हैं ना जाकर खेलो तो उस वक्त आपका है गो एंड प्ले बाई बोलो से गुड़ बाई कभी नहीं नेवर कभी नहीं नेवर इसी साफ करो क्लीन इट इसी साफ करो क्लीन इट इसी दोहराओ रिपीट इट जब हम बच्चों को स्टड़ी करवाते हैं तो कुछ अगर हम पढ़ा रहें तो उस वक्त हम कहते हैं ना इसे दोहराओ तो रिपीट इट फिर से कोशिश करो ट्राइ अगेन खुश रहो बी हैपी सीधे खड़े रहो स्टाण स्टील सीधे खड़े रहो स्टाण स्टील हिलो मत डोंट मूव हिलो मत डोंट मूव इधर देखो लुक हैर इधर देखो लुक हैर मुझे देखो लुक अट मी मुझे देखो लुक अट मी इसे लो टेक इट इसे लो टेक इट टेक इट और कुछ कुछ नहीं, कुछ नहीं को हम बोलेंगे, ध्यान से, बी क्यारफुल अभी तुरंद, राइट नाओ, कोई बात नहीं, नो प्रोब्लम, कोई बात नहीं, नो प्रोब्लम जाकर पढ़ाई करो, गो एंड स्टड़ी जाकर पढ़ाई करो, गो एंड स्टड़ी कभी हार मत मानो, नेवर गिव अप मेरा विश्वास करो, बिलीव मी चूप रहो, जब आप बच्चे से कहते हैं ना शान्त रहो, उस वक्त आप कहें शाट आप, चूप रहो, शाट आप, इसी लिख लो, राइट इट डाउन पढ़ाते वक्त इस सब्द का इस्तमाल हम बहुत करते हैं तो उस वक्त हमें कहना है राइट इट डाउन, इसी लिख लो, जगडा मत करो, डोंट फाइट कुदो मत, डोंट जाम, कुदो मात, डोंट जाम मुझी बताओ, टेल मी, मुझी बताओ, टेल मी यह आसान है, दिस इस इजी, यह आसान है, दिस इस इजी तुम गिर जाओगे, यू विल फॉल डाउन आपको पता है, डो यू नो, आपको पता है, डो यू नो धंग से पेशाओ, बी हैव प्रॉपरली अब तुम कोशिश करो, नाव यू ट्राए वापस जाओ, गो बैक, वापस जाओ, गो बैक समझा करो, प्लीज अंडेस्टांड, समझा करो, प्लीज अंडेस्टांड सो ये थे कुछ शॉट संटेंसिस, इसे आप बच्चों की साथ जरूर प्रैक्टिस करें, ऐसा करने से बहुत ही आसानी से हम बच्चों को इंग्लिश लेंग्वेज बोलना सिखा सकते हैं, तो चलिए, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तिल देन, बाबाई, टेक क्यार!